ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital class Hamesha aapke sath। इंग्लिश ऑडियो बुक सीरीज़ में दोस्तों, English speaking audio book series में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब जानते हैं दोस्तों इस सीरीज़ में आगे आने वाले कुछ और इम्पोर्टेंट बातों के बारे में, जो कि वाक्य होंगे जीव जंतुओं से संबंधित, एनिमल्स से संबंधित वाक्यों को जानते हैं दोस्तों। कौन से जानवर हमें दूध देते हैं, हम प्रश्न और उत्तर देने की कोशिश करेंगे दोस्तों। इस प्रकार आप वाक्यों को जानेंगे। Which animals give us milk, कौन से जानवर हमें दूध देते हैं? गाय, भैंस और बकरी। The cow, buffalo and goat. The cow, buffalo and goat, गाय, भैंस, बकरी। कौन सा जानवर भौंकता है? Which animal barks, कौन सा जानवर भौंकता है? Which animal barks? The dog, कुत्ता। दी डॉग, कुत्ता भौंकता है। कौन से जानवर की गर्दन लंबी होती है? Which animal has a long neck? Which animal has a long neck? Giraffe, the giraffe, the giraffe. कौन सा जानवर हमें ऊन देता है? Which animal give us wool? कौन सा एनिमल हमें ऊन देता है? Which animal give us wool? भेड़, द शिप। किस जानवर की पूंछ झाड़ी की तरह होती है? Which animal has a bushy tail? Which animal has a bushy tail? किस जानवर की पूंछ झाड़ी की तरह होती है? गिलहरी की। The squirrel has a bushy tail. The squirrel has a bushy tail. गिलहरी की पूंछ झाड़ी की तरह होती है। कौन सा जानवर आधा घोड़ा और आधा गधा होता है? Which animal is a cross between horse and donkey? Which animal is a cross between horse and donkey? The mule, खच्चर। दी म्यूल, खच्चर। खच्चर किस काम आते हैं? What do mules do? What do mules do? खच्चर किस काम आते हैं? बोझा ढोने के। दी कैरी लोड, बोझा ढोने के। दे कैरी लोड। कौन से जानवर की सूंड होती है? Which animal has a trunk? Which animal has a trunk? The elephant, हाथी की। दी एलिफेंट। कौन से जानवर की पीठ पर कुबड़ होता है? Which animal has a hump on its back? Which animal has a hump on its back? ऊंट की पीठ पर। दी कैमल, दी कैमल। किस जानवर के सींग होते हैं? Which animal has horns? Which animal has horns? The cow, गाय के। ऐसे और भी जानवर हैं, लेकिन दोस्तों ये आंसर क्वेश्चन की बात चल रही है। Simply which animals has horns? The cows. कौन सा जानवर गाड़ी खींचता है? Which animal pulls wagons? Which animal pulls wagons? The cart horse और म्यूल, टट्टू। दी कार्ट हॉर्स और म्यूल। कौन सा जंतु छत्ते में रहता है? Which insect lives in a hive?
Which insect lives in a hive? शहद की मक्खियाँ bees, B double E S bees, शहद की मक्खियाँ। दी एलिफेंट का उच्चारण दी एलिफेंट होता है दोस्तों, टी एच ई को यहाँ दी एलिफेंट होता है। द टी एच का उच्चारण स्वरों पर, दी ऑल का the owl, the ape, the cow, the giraffe का उच्चारण द काउ द जिराफ होता है। जैसे ए ई ओ आदि से पहले दी तथा व्यंजन जैसे क ज र आदि से पहले द होता है। चलिए अब जानते हैं और कुछ महत्वपूर्ण वाक्य। रात को कौन सा पक्षी चीखता है? The which bird hoots at night? The owl. Which bird, which bird hoots at night? कौन सा पक्षी रात को चीखता है? The owl. कौन सा जानवर मनुष्य से मिलता जुलता है? Which animal resembles human beings? The ape resembles human beings. बंदर। Which animal resembles human beings? The apes resembles human beings. कौन सा जीव जाला बुनता है? Which insect weaves webs? The spider. मकड़ी। कौन सा जीव जाला बुनता है? Which insect, which insect weaves webs? The spider. मकड़ी। शिकारी जानवर कौन से हैं? Which are the beasts, which are the beasts of prey? Which are the beasts of prey? Lion, wolf, leopard E T C. Lion, wolf, leopard, Singh, भेड़िया, चीता इत्यादि। ये बीस्ट्स दोस्तों शिकारी जानवर हैं जिनको बीस्ट्स कहते हैं। खेल क्रीड़ा से संबंधित वाक्यों को जानते हैं दोस्तों। रमा खेल रही है, रमा इज प्लेइंग। रमा खेल रही है, रमा इज प्लेइंग। गेम्स हैं दोस्तों खेल क्रीड़ा संबंधित। आपको ज़्यादा चोट तो नहीं आई? Hope you are not hurt badly. आपको ज़्यादा चोट तो नहीं आई? Hope you are not hurt badly. मैं सवारी को पैदल चलने से अच्छा समझता हूँ। I prefer riding to walk. I prefer riding to walk. मैं सवारी को पैदल चलने से अच्छा समझता हूँ। मैं पतंग उड़ा रहा हूँ। I am flying a kite. मैं पतंग उड़ा रहा हूँ। I am flying a kite. आज हम शतरंज खेलेंगे, शतरंज खेलेंगे। आज हम शतरंज खेलेंगे। We'll play chess today. We'll play chess today. कौन जीता? Who won. कौन जीता? Who won. तुम कौन से खेल खेलते हो? What games do you play. तुम कौन से खेल खेलते हो? What games do you play. आओ ताश खेलें। Come let's play cards. आओ ताश खेलें। Come let's play cards. तुम पत्तों को मिलाओ, मैं काटता हूँ।
You shuffle the cards and I'll cut. You shuffle the cards and I'll cut. तुम पत्तों को मिलाओ, मैं काटता हूँ। हमारी टीम जीती है। Our team has won. हमारी टीम जीती है। Our team has won. क्या तुम्हें लाठी चलानी आती है? क्या तुम्हें लाठी चलानी आती है? Can you wield a lathi? Can you wield a lathi? W I E L D wield. Can you wield a lathi? क्या तुम्हें लाठी चलानी आती है? चलो खेलें। Come let's play. चलो खेलें। Come let's play. खेल शुरू हो गया। The game has started. खेल शुरू हो गया। The game has started. खेलना उतना ही आवश्यक है जितना कि पढ़ना। Games are as important as studies. खेलना उतना ही आवश्यक है जितना कि पढ़ना। छलांग लगाते हुए मुझे मोच आ गई। I sprained I sprained my ankle while jumping. I sprained my ankle while jumping. छलांग लगाते मुझे मोच आ गई। उसने ऊँची कूद में रिकॉर्ड कायम किया है। He has set a record in high jump. उसने ऊँची कूद में रिकॉर्ड कायम किया है। He has set record in high jump. वह तेज दौड़ने वाला है। He is a fast sprinter or racer. He is a fast sprinter or racer. वह तेज दौड़ने वाला है। क्या तुम्हारे स्कूल में व्यायाम सिखाते हैं? Do they teach you exercise or gymnastic in your school? Do they teach you exercise or gymnastics in your school? क्या तुम्हारे स्कूल में व्यायाम सिखाते हैं? हमारे स्कूल का खेल का मैदान काफ़ी बड़ा है। Our school has a big playground. हमारे स्कूल का प्लेग्राउंड, हमारे स्कूल का खेलने का मैदान काफ़ी बड़ा है। Our school has a big playground. तुम्हारी बेसबॉल टीम का कप्तान कौन है? Who is the captain of your baseball team? तुम्हारी बेसबॉल टीम का कप्तान कौन है? Who is who is the captain of your base baseball team? Prefer क्रिया के बाद में जो बातें आती हैं उनमें पहली बात को दूसरी से अच्छा समझा जाता है। याद रखें, प्रीफर क्रिया के बाद में जो बातें आती हैं उनमें पहली बात को दूसरी से अच्छा समझा जाता है। चलिए और जानते हैं। क्या मैं बैडमिं बैडमिंटन तुम्हारे बल्ले से खेल लूँ? क्या मैं बैडमिंटन तुम्हारे बल्ले से खेल लूँ? Can I play badminton with your racket? Can I play badminton with your racket? क्या तुम्हारी टीम की राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग ले रही है? क्या तुम्हारी टीम भी राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग ले रही है? Is your team also playing or taking part in the national football tournament? Is your team also playing or taking part in the national football tournament? क्या तुम्हारी टीम भी राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता में भाग ले रही है? मुझे नाव चलाना अच्छा लगता है। I like rowing.
I like rowing, मुझे नाव चलाना अच्छा लगता है। वह टीम के लिए लगातार खेलती है। She plays regularly for the team. वह टीम के लिए लगातार खेलती है। She plays regularly for the team. वह टीम के लिए लगातार खेलती है। She plays regularly for the team. हम हफ्ते में एक बार ड्रिल करते हैं। We do drill once a week. We do drill once a week. हम हफ्ते में एक बार ड्रिल करते हैं। याद रखें, टू रिमेंबर। आपने पिछले पाठ में पढ़ा है कि एल वाई विशेषण को क्रिया विशेषण में बदल देता है, जैसे काइंड को काइंडली। यही एल वाई संज्ञा को विशेषण में भी बदल देता है, जैसे his brotherly behaviour endeared him to all his colleague. उसके भाई के समान व्यवहार ने उसे अपनी सभी सहयोगियों का प्रिय बना दिया। His brotherly behaviour endeared him to all his colleagues. उसके भाई के समान व्यवहार ने उसे अपनी सभी सहयोगियों का प्रिय बना दिया। मैं ब्रदर संज्ञा में एल वाई लगाने से ब्रदरली विशेषण बन गया। इसी प्रकार फादर से फादरली पिता जैसा, मैन से मैनली मर्द जैसा, माँ से मदर से मदरली माता जैसा, वुमन से वुमनली स्त्री जैसा, सिस्टर से सिस्टरली बहन जैसा, किंग से किंगली बादशाह जैसा, बॉडी से बॉडीली शारीरिक, स्कॉलर से स्कॉलरली विद्वान जैसा। It was a windy day. उस दिन हवा चलती रही। It was a windy day. A fish has a scaly body. मछली के बदन पर छिलके होते हैं। A fish has a scaly body. मछली के बदन पर छिलके होते हैं। मैं विंड में windy, W I N D से W I N D Y हवादार, स्केल से स्केली छिलकों वाला, विशेषण विंड और स्केल संज्ञाओं से वाई जोड़ने से बने हैं। इसी प्रकार बने कुछ विशेषण में हैं दोस्तों, ब्रिज से ब्रिजी हल्की हवा वाला, ब्रिज से ब्रिजी, हैंड से हैंडी उपयोगी, क्राफ्ट से क्राफ्टी चालाक, डस्ट से डस्टी धूल भरा, ग्रिड से ग्रीडी लालची, रूम से रूमी खुला, रेन से रेनी वर्षायुक्त, सन से सनी धूप वाला। इस प्रकार शब्दों का आप इस्तेमाल करके अपने वाक्यों को और सुधार सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को अंत तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।